तो आपको बता दें कि बनवारी लाल Press Conference करते नजर आ रहे हैं, हरियाणा के सहकारिता मंत्री हैं, सुनिए इनको।
ये ऑनलाइन होगा, जो केंद्र सरकार का जो भी जो शेयर है जो बच्चों को जो मिलेगा वो सीधा बच्चे के खाते में आएगा, तो उससे बच्चे के मतलब ये बीच में कोई मतलब भ्रष्टाचार का कोई खाना नहीं है, तो इससे भी बच्चों को इससे फ़ायदा होगा। तो ये सब चीज़ें इस स्कीम के तहत हैं और बाकी ज़्यादा इसकी डिटेल गाइडलाइन सभी आएंगी तो वो डिपार्टमेंट के बता दिया जाएगा। धन्यवाद।
ये टोटल बजट कितना है इसका?
इसमें साठ हज़ार करोड़ का लगभग।
नहीं, हरियाणा के लिए
नहीं, हरियाणा का भी इसमें अलग से नहीं दिया, पूरे देश का है ये।
नहीं, फिर हरियाणा में अलग से सर, हरियाणा का कितना आपने रजिस्ट्रेशन कितने बच्चों का पहले चल है, कितने
नहीं, वो अभी बताता रहा हूँ। नहीं नहीं वो तो सर उसकी तो वो होगी ना, रजिस्ट्रेशन होगी, सर्वे करेंगे, रजिस्ट्रेशन होगी, रजिस्ट्रेशन होगी।
सर्वे सर्वे की आपका डिपार्टमेंट करेगा या किसी एजेंसी से करवाएंगे, कैसे, मतलब उसमें कैसे करेंगे
नहीं, वो डिपार्टमेंट किसी भी एजेंसी से करवाए वो तो अभी बाद की बात है ना, अभी पूरे डेटा नहीं।
अभी किसी बच्चे को सुविधा नहीं मिल रही।
ये क्या है कि वैसे तो ये जो स्कीम है पहले से ही है, लेकिन इसमें कुछ और सुधार मतलब आगे अमेंड
नहीं, अभी कितनों को मिल रही है वो बता दीजिए ना। आपने कहा कि इसको एक्सटेंड कर रहे हैं, तो अभी कितने
चार साल में चार करोड़ का बता रहे हैं ना
आपके पास?
आगे आगे का बताया मैंने, अभी का नहीं बताया मैंने, आने वाले समय में बताया, अभी नहीं है इसका।
आने वाले समय।
सर आपके महकमे आपके
शुरुआत हो रही है सर, पहले भी चल रही है।
नहीं तो हम इसको क्या कहें, ये पहले
महकमे में छात्रवृत्ति कितने बच्चों
अभी अभी ये बीस, हाँ ये बीस इक्कीस से इसके अंदर आ, मांग रखा है इन्होंने, अभी बीस इक्कीस की जो रजिस्ट्रेशन करके जल्दी से जल्दी भेजें ताकि इसका बीस इक्कीस का बेनिफिट दे सकें हम।
नई शुरुआत है।
अभी सर हरियाणा में कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको आप ऐसी कंपोनेंट जो है जो आप छात्रवृत्ति दे रहे हैं,
कितने कितने स्टाइपेंड मिलेगा?
हम्म हम्म
कितने बच्चे अभी हैं? वो तो रहेंगे ना, नए जुड़ेंगे या नहीं जुड़ेंगे वो अलग है।
नहीं, वो तो रहेंगे, लेकिन नए जो इसमें ज़्यादा फोकस जो इस स्कीम के अंदर जो है कि जो पुअरेस्ट हैं, जिनको मतलब नहीं मिल रहा उनको फोकस करेंगे, जो बच्चे ड्रॉप आउट ज़्यादा कर रहे हैं उनको हम फोकस करेंगे, जिनके माँ बाप अनपढ़ हैं, चाहे पेरेंट्स में दोनों में से एक हो या दोनों हो, उन पे हम फोकस करेंगे इसकी सर्वे।
मंत्री जी, ये बीस इक्कीस का तो अब लास्ट टाइम है, जनवरी भी ऑलमोस्ट जो है एक एक वीक तो गया।
हम्म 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 हम्म
इसमें सर्वे में कोई हमने टाइम बाउंड किया है कि पंद्रह दिन में, महीने में सर्वे कर देंगे, या उसको उसके बाद जो है उसका क्रियान्वयन, क्योंकि बीस इक्कीस की योजना है, कब तक आपको लगता है कि ये दे देंगे बच्चों को?
हम्म इससे बताया ना, इस साल की जो है अभी सर्वे कराएंगे और आ, आगे कंटिन्यू रहेगा।
नहीं, टाइम बाउंड किया है
अभी टाइम बाउंड अभी तो स्कीम आई है, अभी प्रधानमंत्री जी ने तीन चार दिन पहले ही घोषणा की है इसकी, तो अभी जो भी डिपार्टमेंट का आगे की डिटेल होगी आपको बता दिया जाएगा।
इलेवेंथ क्लास से करेंगे,
हाँ, इलेवेंथ क्लास के बाद जो भी कोर्सेज हैं,
स्कीम का क्या नाम है इसका?
ये तो इसमें तो एस सी के शैक्षणिक सशक्तिकरण के लिए है ये empowerment, educational empowerment of S C.
तो टाइम बाउंड आपको लगता नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि समय बहुत
कास्ट बेस्ड नहीं है
हाँ टाइम बाउंड, हाँ टाइम बाउंड करना पड़ेगा उस, हाँ करना पड़ेगा, हाँ रजिस्ट्रेशन का।
कम है, सर्वे जो है रजिस्ट्रेशन का सर्वे।
नई स्कीम हुई ना सर, ये नया लिखेंगे ना डॉक्टर
नहीं, स्कीम तो ये एग्जिस्टिंग है, इसमें कुछ एक और एम्पावरमेंट की गई है, मतलब और कुछ, हाँ और
और क्लासेस को जोड़ा गया।
तो वही तो सवाल था सर, पुरानी जो स्कीम है उसमें कितना लाभ वगैरह उसका कुछ पता है सर?
कर
वो कब से क्या है?
नहीं, एग्जैक्ट तो नहीं पता। जो सरकार ने जैसे पहले की जो स्कीम है उसमें बहुत कम था, लेकिन अब जो इस योजना के तहत पहले सालाना ग्यारह सौ करोड़ रुपए औसत आता था, लेकिन अब अगले पाँच सालों में कहते हैं छः हज़ार करोड़ प्रति वर्ष की औसत आएगी इस, इस स्कीम के तहत। पहले ग्यारह सौ करोड़ पर ईयर का औसतन आता था खर्चा, अब इसमें छः हज़ार करोड़ रुपए पर ईयर के हिसाब से आएगा।
अब कितना है?
छः हज़ार करोड़।
छह हजार।
केंद्र का हुआ ना सर छह हजार करोड़, राज्यों वाइज अभी डिवाइड नहीं हुआ अभी।
हाँ नहीं, केंद्र का तो मैंने बता तो दिया, अब केंद्र का पैसा है उनसठ हजार अड़तालीस करोड़, तो उसमें से पैंतीस हजार पाँच सौ चौंतीस करोड़ तो केंद्र का शेयर है, इसमें से सिक्सटी परसेंट।